हम तुलसी विवाह कि तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके शाप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हम तुलसी विवाह कि तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके शाप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुलसी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा ये तुलसी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा प्राचीन काल में एक मुने हुए साविर नाम के करके घोर तपस्या मालच में को प्रसं किये उनके तपसे खुश होकर माता सामने आप बोली मांगो जोवर चाहि तुमको भर दूंगी जोली धन वैभों की देवी हूँ तुम जो भी चाहोगे मुहमा गावर दान मुनीवर मुझ से पाओगे माता लक्षमी के साक्षात हुए उन्हे दर्सन खोली मुनी श्राविर ने आथे हुए बड़ प्रसन हात जोड मालक्षमी को वो सीस नवाते हैं पामन कथा सुनाते हैं जिनके शाप से श्रीव श्रू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुल सी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा ये तुल सी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा बोले मुन के हैं बाता मुझे ना बन ना घनवान पुत्री बन घर मेरे आओ मैं हूनी संता सुना जो माता लच्छ मेजी फिर वो मुसकाई पुत्री का वर माग के नारी की हैसान बढ़ाई होता जो कोई और वो मुझे से मागे धन दाउलत पुत्री बनू तुमारी तो मेरी बढ़ जाए सुहरत तुलसी नाम से घर में तुमारे पुत्री बन आओंगी लेकिन स्रीहर विष्णू को भी छोड नहीं पाओंगी बिन मेरे स्रीहर विष्णू भी रह नहीं पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके शाप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुल सी विवाहक था सुनने से मिटे व्यधा तुल सी विवाहक था सुनने से मिटे व्यधा तुल सी रूप में फिर साविड के घर में वो आई जन्मी कन्या घर में सब ही देने लगे बधाई जैसे जैसे हुई बड़ी वो होने लगी अति सुन्दन नैन नक्स है तीखे उसके वारी अति मधुलन लेकिन विष्णू जी का धान में वो तो लगी रमने बोली विष्णू जी मुझको इस जन्म में भी वरने बत्री बन मैं जातर करने लगी तपस जाखो बैठ गई ब्रह्म्भा के ध्यान में ना सूजा कुछ आओ जम्भा जी उसके तपसे प्रसन हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके शाप से श्री विष्णू अधर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुल सी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा ये तुल सी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा ब्रह्मा जी बोले हैं कन्या मागो जो चाहें प्रसन हो कर तपसे तुम्हारे वर्देने आएं बोली तुल सी है ब्रह्मा जी तो इतना वर्दान त्री हर के जर्णों में मुझे को मिल जाएं अस्थान बोले ब्रह्मा ये वर्दान तो नहीं मेरे है वस में लेकिन विष्णू जी का अंस है एक ही राच्छस में संक चूड नामक पालक दानों कुल में है चन्न लेकिन पूर्व जनम में परसद विष्णू का ही था विष्णू जी के अंस अभी तक उसमें समाते है पावन कथा सुनाते है जिसके साप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते है हम कथा सुनाते है ये तुल सी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यधा ये तुल सी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यधा दानव पुल में जनम लिया पर वो है बड़ा सुसी बनके अरधांगिनी भग तुम्हारा जाए खिल अनजाने में पूर्व जनम में उससे पाप हुआ तभी तो दानों पुल में आकर उसने जनम लिया अगले जनम में ब्रिंदा बनके उससे व्याह रचाना पती ब्रता के धर्म को भी उसके साथ निभाना ब्रम्हा जी का दिया वचन फिर तुलसी ने है निभाया संख चूड दानों के संगे जाकर प्याह रचाया संख चूड भी पतनी रूप में उसे अपनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके शाप से स्रेविष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा पति बरता पत्नी को पाकर उनका बढ़ा विश्वाद जाते हैं ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा पति बरता पत्नी को पाकर उनका बढ़ा विश्वास संख चूड अपने राज का करने लगे विकार सारे देवी देवों को भी उसने जीत लिया स्वर्ग का राज भी उसने है देवों से छीन लिया मिलकर सभी देवता भी दम्हा के पास आए संख चूड कैसे वापिस अब राज लोटाए बोले रम्हा पति मरता है पतनी उनकी तुलसी धर्म नश्ट हो उनका उसको जीत सकोगे तभी भोले नाथ की सरण में सभी देवता जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके शाप से स्रीव श्नू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा कहने लगे भोले मैं उसको जाकर समझाता हूँ संक चूड के पास मैं फिर तो गोले आते हैं लोटा दो देवों का स्वर्ग फिर से समझाते हैं बोला संक चूड ये मैंने युथ करके जीता हैं जीतेगा जो युद्थ में मुझसे स्वर्ग को लेसकता हैं कहने लग बूले के देखो हम वहताल है करोग जो युद मुझसे तुम्हारा निषचित काल है युद करने को फिर दोनों तयार हो जाते है पावन कथा सुनाते है जिनके साप से स्रेविश्नु पत्थर बन जाते है हम कथा सुनाते है ये तुल सी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा भोले के संग देवोने की युद्ध की तैयारी, संख चूड के संग में फिर तो युद्ध हुआ बड़ा भारी अस्त्र सस्त्र और सक्तिया देवता लगे चलाने, संख करे साम न डट कर नहीं हार वो माने फिर माया संख चूड ने है परियोग किया, सस्त्र रहे हैं उसके चलते वो खुद लुप्त हुआ दिखे नहीं जो दुसम देवता किस परवार करे, हारे गाना संख चूड कभी सोचिक सभी डरे हार मान कर वो विष्णू की सरन में जाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं जिनके स्लाप से स्रे विष्णू पत्थर बन जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं ये तुल सी विवाह कथा, सुनने से मिटे व्यथा बोले विष्णू संख चोड की पति वरता नारी सती धर्म के तंपर पड़ गया सब पे वो भारी काकत से तो संख चोड को कभी न जीत सकोगे तुम जीतोगे गर बिंदा के धर्म को नश्ट करोगे पति वरता का तूट धर्म हो जाए सकती ही करके वद फिर उसका हम तो लेंगे स्वर्ग कुछी सभी देवता बोले आप ही कर सकते ये काम वर्ना संख चूडने कर दी सब की नीद हराम विंती सब देवों की विष्णू मान नहीं जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके श्राप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा बनाकनीत फिर से वो सब युथ करने आएं विष्णू जी ने संक चूड की रूप लिया है बनाएं संक चूड बनकर विष्णू जी महलों में आते हैं आकर वो बिंदा को आवाज लगाते हैं सुन आवाज पती की बिंदा दोड़ी दोड़ी आई संक चूड रूपी विष्णू ने उसको खबर सुनाई सब देवों से युद्ध देवी मैं जीत के हूँ आया खुसी से जूमू ठी बिंदा और उनको अंग लगाया अपनी चाल में विष्णू जी सफन हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके स्राप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुल से विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा बिंदा तो विष्णू की चाल को समझ नहीं पाई संख चूड की सकती फिर तो काम नहीं आई हुआ धर्म जो नश्ट तो भोले ने तिर सूल चलाया संख चूड का काल तो फिर भोले के हाथों आया हुआ अंत उसका विष्णू जी असली रूप में आये छल से कर दिया धर्म नश्ट मेरा बिंदा रुदन मचाए देख के विष्णू जी को ब्रिंदा गई क्रोध में भर दिया साफ फिर विष्णू जी को बना दिया पत्थर शाली ग्राम पत्थर फिर विष्णू बन जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके श्राप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुल से विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा ये तुल से विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा बोले विष्णू साप तुम्हारा ना वरताने से कम बनोगी तुलसी और रह्पत कर साली ग्राम ही हम मुकुट पे मेरे सदा रहेगा देवी तुम्हारा स्थान तुलसी से मेरा करे जो पूजन लूंगा उत्तम्मा देव उठावन एक आदसी को तुमसे करूँ विवान संख चूड को भी मैं अपने साथ ही दूंगा जगान एक आदसी को जो भी हमारा विवाह कराएगा जीवन में वो ताडी तो कभी दुख ना पाएगा साली ग्राप तुलसी कातब से व्याह रचाते हैं आवन कथा सुनाते हैं जिनके साप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा देव उठावने एक आदासिकों चली है पर था तुलसी विवाह की भक्तों हमने जो है कहीं कथा हो जाते हैं परसन में इससे खुद विष्णू भगवान सुख और सांती का मिलता है भगतों को वरदा कथा को सुनने मौत से ही मिटते कष्ट कले डीयस पाले रहेगा तालिखता रह फोजी सुरे हंस राज रेल हन भी है दिया ये ही आदे सोनो टेक चैनल पे कथा ये चलती रहे हमें सब राजिस ठकुरालिक जैसे सुनना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं जिनके श्राप से स्री विष्णू पत्थर बन जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये तुलसी विवाह कथा सुनने से मिटे व्यथा ये तुलसी विवाह कथा